Hello friends, welcome to your channel Math with Noor. Today video is gonna be about class 8 chapter 2 exercise 2.2 question number 15 and 16. So let's get start the video. Question number 15 क्या है हमारे पास? I have a total of rupees 300. मेरे पास 300 रुपीज़ हैं। In coin of denomination rupees 1 rupees 2 और रुपीज़ 5। और जो मेरे पास कोइन है अलग अलग तरह के, वो किस किस कैसे कैसे हैं मेरे पास 1 रुपीज़ का, 2 रुपीज़ के और 5 रुपीज़ के हैं। The number of rupees 2 coin is 3 times the number of rupees 5 coin. हमें क्या दिया है? Number of rupees 2 coin is 3 times the number of rupees 5 coin. 2 रुपये के कॉइन 5 रुपये के कॉइन से 3 गुना ज़्यादा हैं। The total number of coin is 160 और टोटल नंबर ऑफ कॉइन कितने हैं मेरे पास? 160 हैं। How many coins of each denominations are with me? Solution. मेरे पास किस तरह के कॉइन है? एक 1 रुपीज़ का कॉइन है, 2 रुपीज़ के कॉइन है और 5 रुपीज़ के कॉइन है। तो मैं सपोज करती हूँ let number of 5 rupees coin, let number of 5 rupees coin. 5 rupees क्यों मैंने सबसे पहले मैंने 5 रुपीज़ ही क्यों लिया? क्योंकि अब मुझे सब कुछ बताया हुआ है क्वेश्चन में। मेरे पास कैसे कॉइन है? रुपीज़ 1 के कॉइन है, ठीक है, फिर रुपीज़ 2 के कॉइन है और रुपीज़ 5 के कॉइन है, ठीक है, इतनी बात। ये इस तीन तरह के कॉइन मुझे क्या गिवन है। और मुझे क्वेश्चन में दिया है कि 2 रुपये के कॉइन, 2 रुपये के कॉइन 5 रुपये के कॉइन से 3 गुना ज़्यादा है। 2 रुपये के कॉइन जो है मेरे पास 5 रुपये के कॉइन से 3 गुना ज़्यादा है। अगर मैं इसको सबसे पहले तो मुझे इसको सपोज करना पड़ेगा, तभी मैं इसको फाइंड आउट करूँगी, क्योंकि मुझे दिया है ना कि 2 रुपये के कॉइन, मुझे क्या दिया है, 2 रुपये के कॉइन 5 रुपये के कॉइन से 3 गुना ज़्यादा है, ठीक है। अगर मैं इसको एक्स ले लेती हूँ तो 2 रुपये के कॉइन 5 रुपये के कॉइन से कितने ज़्यादा हैं? 5 रुपये के कॉइन क्या है एक्स, उससे कितने ज़्यादा हैं? 3 ज़्यादा हैं। दैट मीन्स क्या होगा, थ्री एक्स हो जाएगा ना ये मेरे पास। इसलिए तो मुझे सबसे पहले number of 5 rupees coin लेना पड़ा, नंबर ऑफ, इसलिए तो मैंने क्या लिया सबसे पहले 5 रुपीज़ के कॉइन लिया ना, कि let number of 5 rupees coin, क्योंकि मुझे सब कुछ क्वेश्चन में गिवन था रुपीज़, क्योंकि मेरे पास 3 तरह के कॉइन है, 1 रुपीज़, 2 रुपीज़ और 5 रुपीज़, 1 रुपीज़, 2 रुपीज़ और 5 रुपीज़। और मुझे ये भी गिवन है कि 2 रुपये के कॉइन 5 रुपये के कॉइन से 3 गुना ज़्यादा है, तो उसके लिए मुझे सबसे पहले 5 रुपये के कॉइन के बारे में पता होना चाहिए, तभी मैं 2 रुपये के कॉइन के बारे में बताऊँगी, ठीक है, इतनी बात। इसलिए मैंने सबसे पहले क्या लिया, let number of 5 rupees coin कितने हैं मेरे पास, मैंने क्या सपोज किया, एक्स सपोज किया, ठीक है। अब number of 2 rupees coin, टू रुपीज़ कॉइन क्या है मेरे पास, क्वेश्चन में सब कुछ गिवन है, दो रुपये के कॉइन पाँच रुपये के कॉइन से तीन गुना ज़्यादा है, इसलिए ये क्या मेरे पास थ्री एक्स हुए, मेरे पास क्या हुए थ्री एक्स हुए, ठीक है। अब मैं क्या करूँगी, नंबर ऑफ वन रुपीज़ का कॉइन रह गया अभी हमारे पास वन रुपीज़ कॉइन, तो वो क्या होगा मेरे पास, ये तो हमें क्वेश्चन में गिवन नहीं है, डेट मीन्स ये क्या होगा, टोटल कितने कॉइन है मेरे पास, टोटल नंबर ऑफ कॉइन्स वन सिक्सटी हैं। वन सिक्सटी में से अगर मैं जब ये दोनों कॉइन्स ये माइनस कर दूँ नंबर, तो मेरे पास क्या आ जाएगा, वन रुपीज़ के कॉइन, डेट मीन्स ये क्या होगा मेरे पास one sixty minus four x, ठीक है, इतनी बात। अब मुझे क्या है और यहाँ क्या दिया मुझे, सब कुछ कॉइन के बारे में बात की गई है। यहाँ पे हमारे पास किसके बारे में बात की है, मेरे पास कॉइन के बारे में, कि मेरे पास एक रुपये, दो रुपये और पाँच रुपये के कॉइन है। अब मुझे क्या करना है, टोटल अमाउंट कैलकुलेट करना है। टोटल अमाउंट कैलकुलेट करने के लिए मैं क्या करूँगी, फाइव की मल्टीप्लाई एक्स के साथ करूँगी, टू की मल्टीप्लाई थ्री एक्स के साथ करूँगी, वन की मल्टीप्लाई इसके साथ करूँगी। सपोज मेरे पास हंड्रेड रुपीज़ हैं, मेरे पास क्या है हंड्रेड रुपीज़, हंड्रेड रुपीज़ के मेरे पास दो नोट हैं, तो मैं क्या करूँगी, हंड्रेड की मल्टीप्लाई टू के साथ करूँगी, तभी तो मैं टोटल अमाउंट कैलकुलेट कर पाऊँगी कि मेरे पास कितने पैसे हैं टोटल। दो सौ रुपये तभी आए ना मेरे पास, जब मैंने हंड्रेड की टोटल मेरे पास, मेरे पास कितने का नोट है, हंड्रेड रुपीज़ के, हंड्रेड रुपीज़ के कितने नोट है, दो नोट है। हंड्रेड की मल्टीप्लाई जब दो के साथ करी तभी तो मेरे पास टू हंड्रेड आया। ऐसे मैं क्या करूँगी, फाइव की मल्टीप्लाई एक्स के साथ करूँगी। Now according to question five multiply x plus two multiply three x plus one multiply one sixty minus four x, ठीक है। और ये किसके इक्वल दिया मुझे, थ्री हंड्रेड के। ये सब किसके इक्वल दिया मुझे, थ्री हंड्रेड के, क्योंकि उसने बोला ना कि मेरे पास तीन सौ रुपये हैं, तीन सौ रुपये के कॉइन है, ठीक है। ये सब किसके इक्वल है। अब मैं क्या करूँगी, इसको सोल्व करूँगी, फाइव एक्स प्लस थ्री टू ज़ा six plus one sixty minus four x equals to three hundred. अब मैं क्या करूँगी, एक्स एक्स को सोल्व कर लूँगी, ठीक है। सिक्स और five eleven x, eleven x minus four x क्या होगा मेरे पास, सेवन एक्स। अब मैं क्या करूँगी, थ्री हंड्रेड और ये क्या मेरे पास वन सिक्सटी, इन दोनों को एक साइड कर लूँगी और एक्स वाले टर्म को एक साइड रखूँगी। अब इस साइड ये क्या प्लस की दूसरी साइड जाके क्या हो जाएगी, माइनस की, तो ये कितना हुआ मेरे पास वन फोर्टी सेवन एक्स। और एक्स की वैल्यू मैं क्या करूँगी, यहाँ से फाइंड आउट कर लूँगी, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, that means x की वैल्यू कितनी आई मेरे पास, ट्वेंटी। बट मुझे तो एक्स की वैल्यू नहीं चाहिए, मुझे तो क्या चाहिए, number of five rupees coin बताने हैं। तो number of five rupees coin एक्स है तो एक्स की वैल्यू कितनी है, 20। डैट मीन्स 5 रुपीज़ के कॉइन जो है मेरे पास वो कितने हैं, 20 हैं। Number of 2 rupees coin, 2 rupees के कॉइन कितने हैं मेरे पास, थ्री एक्स, थ्री मल्टीप्लाई ट्वेंटी, तो कितना होगा मेरे पास, थ्री मल्टीप्लाई ट्वेंटी कितना होगा, 60। ऐसे हम क्या निकालेंगे, number of 1 rupees coin, ये कितना है मेरे पास, 160 माइनस फोर एक्स, एक्स की वैल्यू 20, 160 माइनस 80 equals to 80, that means 1 rupees coin कितने आए मेरे पास, 80। जब हम 20, 60 और 80, 20, 60 और 80 इन सबको ऐड करेंगे तो मुझे क्या मिलेगा, 160। टोटल नंबर ऑफ कॉइन हिज कितने थे, 160 थे। अब हम इसको, जब हम इसको ऐड करेंगे तो मेरे पास क्या आएगा, 160। That means left hand side right hand side आपस में क्या आई मेरे पास, इक्वल आई। दैट ये क्या मतलब इसको ऐड करेंगे तो मेरे पास क्या आएगा, 160 आएगा। ये क्या है मेरे पास, इक्वल आए। दैट मीन्स हम, हमने जो वैल्यू फाइंड आउट की वो क्या हमारी सही है। क्वेश्चन नंबर 16 क्या है हमारे पास, the organiser of an essay competition decided that a winner in the competition gets a prize of rupees 100 and a participant who does not win get a prize of rupees 25. The total prize money distributed is rupees 3000. Find the number of winners if the total number of participant is 63. जो विनर है उसको तो मिलेंगे 100 रुपये और जो विनर नहीं है उसको कितने रुपए मिलेंगे, 25 रुपीज़। और जो टोटल मनी डिस्ट्रीब्यूट की है, टोटल पैसे उन्होंने बांटे हैं, तो वो कितने बांटे हैं, 3000 रुपये उन्होंने बांट दिए। और इसमें से जो हमारे पास find the number of winners, number of winners हमें क्या करने हैं, फाइंड करने हैं। और जो कुल 63 लोगों ने इसके अंदर पार्टिसिपेट किया, हमारे पास कितने लोगों ने पार्टिसिपेट किया इसमें, 63 पीपल ने पार्टिसिपेट किया। अब हम क्या करते हैं, सोल्यूशन निकालते हैं। <clears throat> सपोज करते हैं लेट नंबर ऑफ विनर्स, क्योंकि हमें क्या बताना है, find the number of winners, इसलिए हमने क्या किया, नंबर ऑफ विनर ही लेट किया कि नंबर ऑफ विनर क्या है मेरे पास, एक्स मान लिया हमने। <clears throat> Number of not a winner, जो विनर नहीं है तो उसको हमने क्या ले लिया, टोटल कितने पर्सन ने पार्टिसिपेट किया, 63, ठीक है। 63 माइनस एक्स क्या होंगे, नंबर ऑफ विनर्स को तो हमने एक्सपोज किया और number of not a winners को हमने क्या लिया, 63 माइनस एक्स।
नाउ अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, क्योंकि सब कुछ क्वेश्चन में गिवन है, क्वेश्चन में जो गिवन है उसकी हेल्प से हमें क्या करना है, उसका सोल्यूशन निकालना है। जो विनर है अब हमारे पास उसको तो उन्होंने बोला कि कितने रुपए मिलेंगे, हंड्रेड रुपीज़। और जो विनर नहीं है, जो विनर नहीं है उसको कितने रुपए मिलेंगे, ट्वेंटी फाइव रुपीज़। अब नंबर ऑफ विनर्स को हमने क्या मानना है, एक्स। जो विनर्स हैं उसको क्या मिलेंगे, हंड्रेड रुपीज़। इसलिए हमने विनर की मल्टीप्लाई किसके साथ कर दी, हंड्रेड के साथ, ठीक है। और जो विनर नहीं है उसको कितने मिलेंगे, पच्चीस रुपये। पच्चीस की मल्टीप्लाई किसके साथ कर दी, सिक्सटी थ्री माइनस एक्स के साथ। और उन्होंने कुल कितने रुपीज़ डिस्ट्रीब्यूट किए, थ्री थाउजेंड। इसके इक्वल हमने क्या किया, इसको रख दिया। और अब हम क्या करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे। ट्वेंटी फाइव मल्टीप्लाई सिक्सटी थ्री, इसकी मल्टीप्लाई यहाँ करेंगे और फिर इसकी मल्टीप्लाई हम यहाँ करेंगे, ठीक है। Minus twenty five x is equals to three thousand. Hundred x plus fifteen seventy five आएगा इसको सोल्व करके हमारे पास, minus twenty five x equals to three thousand. अब हम क्या करेंगे, एक्स एक्स को एक साइड कर लेंगे और जो नंबर्स हैं उसको एक साइड कर लेंगे। जब हम इसको सोल्व करेंगे हमारे पास आएगा seventy five x three thousand minus one five seven five. इस साइड से जब दूसरी साइड जाएगी तो क्या हो जाएगी, माइनस की हो जाएगी मेरे पास, और ये क्या होगा मेरे पास fourteen twenty five, seventy five x. और एक्स की वैल्यू हम क्या करेंगे यहाँ से फाइंड आउट कर लेंगे, क्योंकि हमें तो एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी है और सेवेंटी फाइव क्या मल्टीप्लाई में एक्स के साथ, जब, जब ये दूसरी साइड आएगा क्या हो जाएगा, डिवाइड में। अब ये क्या है मेरे पास, ये दोनों नंबर मेरे पास किस टेबल पे जा रहे हैं, ट्वेंटी फाइव के टेबल पे चले जाएंगे दोनों नंबर मेरे पास, और अब ये थ्री के टेबल पर। डैट मीन्स एक्स की वैल्यू क्या हुई मेरे पास, नाइनटीन। एक्स की वैल्यू क्या हुई मेरे पास, नाइनटीन। और मुझे क्या निकालने हैं, number of winners, number of winners निकालने हैं। उसको मैंने क्या लिया था, एक्स, एक्स की वैल्यू कितनी आई, नाइनटीन। और जो मेरे पास नॉट विनर हुए, नॉट विनर, जो विनर नहीं थे वो क्या है मेरे पास, sixty three minus x, sixty three minus x क्या है मेरे पास, नाइनटीन। सिक्सटी थ्री माइनस नाइनटीन क्या होगा मेरे पास, forty four. I hope you like the video. Don't forget to like, share and subscribe to my channel. Thanks for the watching.